गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम लोग रुग्णावस्था में आहार के प्रकार के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, रुग्णावस्था में दिए जाने वाले आहार को तीन भागों में बांटा गया है। पहला है तरल आहार यानी लिक्विड डाइट, दूसरा है नरम तथा कोमल आहार यानी सॉफ्ट डाइट, तीसरा है सामान्य आहार यानी नॉर्मल डाइट। बच्चों, सबसे पहले तरल आहार के बारे में पढ़ेंगे। तरल आहार उस आहार को कहते हैं जो पेय पदार्थ के रूप में ग्रहण किया जाता है। यह रोगी को उस अवस्था में दिया जाता है जब कोई रोगी किसी गंभीर रोग से ग्रसित हो तथा वह ठोस आहार खाने एवं पचाने की स्थिति में ना हो। इस प्रकार के आहार में यानी तरल आहार में मिर्च मसाले तथा रेशेयुक्त भोज्य पदार्थ का अभाव होता है। इतना ही नहीं, इसमें सुगंधयुक्त मसाले अथवा भोज्य पदार्थ को भी शामिल नहीं किया जाता है। तरल आहार किसी भी रोगी व्यक्ति को तब तक दिया जाता है जब तक उस रोगी को भूख ना लगे अथवा वह आहार ग्रहण करने में पूरी तरह असमर्थ होता है। तरल आहार को भी दो भागों में बांटा गया है। पहला पूर्ण तरल आहार यानी फुल लिक्विड डाइट और अर्ध तरल आहार यानी सेमी लिक्विड डाइट।
पूर्ण तरल आहार उस आहार को कहते हैं जो पूर्णतः द्रव की स्थिति में रहते हैं, अर्थात जिसे जल के समान पिया जा सकता है। ऐसे भोज्य पदार्थ सामान्य तापक्रम पर तरल रूप में रहते हैं, अर्थात तरल आहार उस आहार को कहते हैं जो या तो स्वाभाविक रूप से तरल रूप में रहते हैं या उसको पकाकर तरल रूप में लाया जाता है। इस आहार को अधिक पतला और छानकर रोगी व्यक्ति को दिया जाता है। सामान्यतः यह आहार पौष्टिक नहीं होता है और यह किसी भी रोगी को तभी तक दिया जाता है जब तक वह अर्ध तरल आहार अथवा सामान्य आहार लेने की स्थिति में नहीं आ जाता है। तरल आहार तीव्र ज्वर, शल्य चिकित्सा, तीव्र हृदय रोग, गैस्ट्रिक इत्यादि की स्थिति में दिया जाता है। कई बार ऐसा भी होता है कि रोगी तरल आहार भी मुंह से लेने की स्थिति में नहीं होता है। वैसी स्थिति में पाइप के द्वारा अथवा इंजेक्शन के द्वारा उस व्यक्ति के शरीर में तरल आहार पहुंचाया जाता है।
वसा रहित दूध, छाछ, पनीर का पानी, उबली हुई सब्जियों का पानी, दाल का पानी, छना हुआ सूप, फलों का रस, ग्लूकोज पानी, नारियल पानी इत्यादि तरल आहार की श्रेणी में आते हैं। इसके बाद अर्ध तरल आहार। जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि इस प्रकार का आहार पूर्णतः तरल अथवा द्रव की अवस्था में नहीं होते हैं। यह आहार रोगी व्यक्ति को कई दिनों तक दिया जा सकता है। इस आहार को पौष्टिक बनाया जा सकता है। यह आहार भी रोगी व्यक्ति को तब तक दिया जाता है जब तक कि वह सामान्य आहार खाने पीने, पचाने अथवा निगलने की स्थिति में नहीं आ जाता है। अत्यधिक दस्त होने पर, उल्टी होने पर, पाचन संबंधी अन्य रोग होने पर पीड़ित व्यक्ति को अर्ध तरल आहार दिया जाता है। इस प्रकार के आहार में पतली खिचड़ी, दलिया, कस्टर्ड, खीर, सूजी का खीर, अच्छी तरह उबालकर मसला हुआ सब्जी इत्यादि आता है। इसके बाद नरम आहार यानी सॉफ्ट डाइट।
जैसे जैसे रोगी के हालत में सुधार होती है, वैसे उसे, वैसे उसके आहार में परिवर्तन लाया जाता है। अर्थात उसे तरल आहार से नरम आहार देना शुरू किया जाता है। इस प्रकार के आहार की तरलता सामान्य एवं तरल आहार के बीच की होती है, अर्थात ना तो यह आहार पूरी तरह तरल होता है और ना ही पूरी तरह सामान्य होता है। यह आहार पाचनशील, सरल, रेशाहीन, मिर्च मसाले से रहित, नर्म एवं आसानी से पचने वाला होता है। इसे रोगी व्यक्ति आसानी से चबा सकता है और खा भी सकता है। पौष्टिकता की दृष्टि से यह आहार संपूर्ण एवं रोगी को पूरी तरह पोषण देने वाला होता है और इस आहार को ऐसा होना भी चाहिए। ना सिर्फ रोगी व्यक्ति बल्कि वैसे वृद्ध व्यक्ति जिनके मुंह में दांत नहीं होता, जिनकी पाचन शक्ति कमजोर होती है और वैसे व्यक्ति जो शल्य चिकित्सा कराने जा रहे हैं उससे पूर्व अथवा ऑपरेशन के बाद जो सामान्य आहार ग्रहण नहीं कर सकते, वैसे व्यक्तियों को नर्म आहार दिया जाता है। इस प्रकार के आहार में मुख्य रूप से मसला हुआ फल, सब्जियां, अच्छी तरह गलाकर पकाया हुआ चावल, दाल, दलिया, खिचड़ी, डबल रोटी, दही, रायता, पनीर इत्यादि आता है। इसके बाद सामान्य आहार। जब कोई व्यक्ति रोग से पूर्ण तरह मुक्त हो जाता है और सभी प्रकार के आहार को खाने और पचाने में समर्थ हो जाता है, उस अवस्था में रोगी व्यक्ति को सामान्य आहार दिया जाता है। सामान्य आहार देते समय भी यह ध्यान रखना चाहिए कि वह आहार उस रोगी व्यक्ति के पोषण को पूर्ण करता है अथवा नहीं। इसके लिए यह आवश्यक है कि डॉक्टर के परामर्श से उसके सामान्य आहार में कुछ अतिरिक्त भोज्य पदार्थों को मिलाया जाए अथवा कुछ भोज्य पदार्थों को उसके सामान्य आहार से अलग किया जाए। ऐसे रोगी जो दुर्घ दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं और जिनकी हड्डियाँ टूट जाती हैं, वैसे रोगी के आहार में प्रोटीन युक्त भोज्य पदार्थों को शामिल करना चाहिए। दूसरी ओर वैसे रोगी जो मधुमेह से पीड़ित हैं, उनके आहार में शर्करा युक्त भोज्य पदार्थों को कम से कम शामिल करना चाहिए अथवा ना के बराबर शामिल करना चाहिए। कुछ ऐसे रोगी भी होते हैं जिनको गुर्दे में विकार होता है, ऐसे पीड़ित व्यक्ति के सामान्य आहार में सोडियम की मात्रा कम कर देनी चाहिए, परंतु बाकी अन्य खाद्य पदार्थों की उतनी ही मात्रा होनी चाहिए जो कि एक सामान्य व्यक्ति के आहार में होता है। इस प्रकार आज हमने देखा कि रोग की अवस्था में आहार के कौन-कौन से आहार दिए जाते हैं, ये आहार कितने प्रकार के होते हैं, किस स्थिति में रोगी को कौन सा आहार देना चाहिए ताकि उसके शरीर की पोषण संबंधी आवश्यकता को पूरा किया जा सके और उसे जल्द से जल्द रोग मुक्त बनाया जा सके। धन्यवाद।